Hello and welcome guys, my name is Nitesh and you are watching Classmate Nitesh. Today in this video we are discussing about correct form of the verb. Correct form of the verb से कोई भी एग्जाम हो एक ना एक क्वेश्चन तो पूछा ही जाता है, तो क्यों ना correct form of the verb को एक बार अच्छे से समझ लिया जाए कि कैसे हम करते हैं। तो उसी पर्पज से आज का ये वीडियो लेक्चर आपके लिए है। इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम जो सारे टेंसेस होते हैं 12 के 12, उन सभी टेंसेस को एक एक करके पहले देखेंगे, उनके कुछ एग्जाम्पल्स देखेंगे, फिर बाद में हम correct form of the verb के क्वेश्चंस निकालेंगे। ऑलमोस्ट 25 हम यहां पर क्वेश्चन निकालने वाले हैं, यानी कि मैं कुछ भी आपके लिए छोड़ने वाला नहीं हूं। अगर आप ये वीडियो लेक्चर शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखते हैं तो correct form of the verb आपका बिल्कुल सही जाएगा आपके एग्जाम में। तो बिना किसी टाइम वेस्ट के चलिए आज का वीडियो लेक्चर शुरू करते हैं और सीखते हैं correct form of the verb. तो चलिए बिल्कुल शुरू से शुरू करते हैं। Correct form of the verb. Correct form of the verb पढ़ते समय आपको टेंसेस की थोड़ी बेसिक नॉलेज और एडवर्ब वगैरह इन सब की नॉलेज होनी चाहिए। तो टेंस बेसिकली कितने होते हैं? तीन होते हैं, present tense, past tense and future tense. Present tense के चार पार्ट होते हैं, इसी तरह से पास्ट टेंस के भी चार टाइप होते हैं और फ्यूचर टेंस के भी चार चार टाइप होते हैं, यानी कि तीनों टेंस के चार चार टाइप होते हैं। प्रेजेंट टेंस का पहला टाइप होगा प्रेजेंट सिंपल या इंडेफिनिट, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस दूसरा होगा, तीसरा होगा प्रेजेंट परफेक्ट और फोर्थ नंबर का होगा Present perfect continuous tense. इसी तरीके से पास्ट के और फ्यूचर के भी चार चार टाइप होंगे। इतना तो जो भी टेंस पढ़ता है उसे पता ही होता है। अब आगे बढ़ते हैं, प्रेजेंट टेंस का पहला टेंस हम लेते हैं प्रेजेंट सिंपल या फिर प्रेजेंट इंडेफिनिट। अब यहां पर आपको कुछ रूल्स हैं जो कि याद रखने होंगे। जैसे इसमें हेल्पिंग Verb कौन सी यूज होती है, डू या डज। ये नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में यूज होगी। मेन Verb यहां पर फर्स्ट फॉर्म का हम यूज करेंगे या फिर फर्स्ट फॉर्म के साथ एस, ई एस या I S आप यूज करेंगे। रिकॉग्निशन या पहचान जो इस टेंस की होगी हिंदी वो क्या होगी, ता है, ती है, ते है, ये इसकी पहचान होगी। वैसे हम correct form of the verb कर रहे हैं तो इसमें हिंदी पहचान की हमें जरूरत नहीं है, लेकिन हम टेंस को पढ़ रहे हैं तो ये थोड़ी सी चीज एक्स्ट्रा आपको पता होना चाहिए। एडवर्ब्स यहां पर सबसे मेन रोल अदा करेगी और वो आपको पता होना चाहिए कि इस टेंस में कौन कौन सी एडवर्ब यूज होती है। तो यहां पर सभी एडवर्ब्स लिखी हुई है, एक बार मैं पढ़ देता हूं आपके लिए।
देखिए, always, sometimes, often, daily, regularly, seldom, generally, frequently, occasionally, rarely, hardly, habitually, scarcely, in the morning, in the evening, each या फिर एवरी के साथ आप टाइम का यूज करेंगे। ऑन प्लस डे, यानी कि ऑन के साथ कोई भी डे आ सकता है, once a day, once a week, इस तरीके से भी आ सकता है। तो ये सारी एडवर्ब्स आपको पता होना चाहिए इस टेंस से रिलेटेड। तो सबसे इंपॉर्टेंट काम एडवर्ब्स का है। अब कुछ पॉइंट्स जो कि आपको पता होना चाहिए इस टेंस से रिलेटेड, जो कि प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर आते ही हैं। पहला पॉइंट है हमारा यूनिवर्सल ट्रूथ, यानी कि जो सार्वभौमिक सत्य है वो इसके अंदर आता है। जैसे कि सूर्य पूर्व दिशा से उदय होता है और पश्चिम में अस्त होता है, ये सारी चीजें यूनिवर्सल ट्रूथ के अंदर आती है। अगला हमारा पॉइंट होगा साइंटिफिक फैक्ट, जैसे कि वाटर है वो 100 डिग्री सेल्सियस पर बॉयल करने पर उबलने लग जाता है, यानी कि, अ, जो वाटर है उसको अगर हम 100 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं तो वो बॉयल होना शुरू हो जाता है। इस तरह के साइंटिफिक फैक्ट यहाँ पर आते हैं हमारे पास में। कैलकुलेशन आती है, जैसे टू एंड टू, दो और दो कितने होते हैं, चार होते हैं, ये कैलकुलेशन भी आती है। इस तरह के एग्जाम्पल अक्सर एग्जाम्स में आते हैं भाई। प्रोवर्ब्स, जितनी भी कहावतें होती है वो भी इसी टेंस के अंदर आती है। जो प्रोवर्ब्स होती है, अ, जैसे कि हर चमकती चीज सोना नहीं होती है, honesty is the best policy, ये प्रोवर्ब यहाँ पर आती है। न्यूज़पेपर हेडलाइंस, न्यूज़पेपर की जो हेडलाइंस होती है वो भी इसी टेंस के अंदर हमारे को देखने को मिलती है। जैसे पीएम आज वहाँ जाएँगे, तो ये सब चीजें इसमें आती है। नेचर एंड हैबिट्स, जो किसी का स्वभाव होता है या फिर किसी की आदत होती है वो भी इसी टेंस के अंदर हमें देखने को मिलती है। जैसे कि एक टीचर की, अ, जो नेचर क्या होता है उसका, कि वो कभी भी स्टूडेंट्स को सामने बैठा हुआ देखे और उसके पास बोर्ड हो तो वो पढ़ाएगा जरूर या कुछ ना कुछ पढ़ाएगा जरूर आपको। जैसे कोई चोर है, उसका नेचर क्या है, चोरी करना। तो इस तरह से नेचर और हैबिट ये चीजें आती है। लॉयन है वो रोर करेगा। रिपीटेड वर्क, जो बार-बार होने वाले जो काम हैं, जैसे उठना, सोना, नहाना, ये सब रिपीटेड वर्क है, तो ये भी इस टेंस के अंदर हमारे को देखने को मिलेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं इस टेंस से रिलेटेड। जैसे ही प्लेस क्रिकेट डेली, अब यहाँ पर एडवर्ब हमें डेली मिल चुकी है। यहाँ पर मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिखा रहा हूँ, आगे अपन इनकी प्रैक्टिस करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, उनमें मैं आपको ऑप्शंस दूँगा, ये एडवर्ब्स आपके पास होगी और आपको इन एडवर्ब्स के अकॉर्डिंग वहाँ पर, अ, correct form of the verb को सही करना है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है हमारा the sun rises in the east.
She always goes goes to temple. अब यहाँ पर सब में एडवर्ब कोई ना कोई यूज हो रही है या फिर हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर दिख रहे हैं हमें। I don't play football every day, every day यहाँ यूज हो गया। He does not go for a walk daily, अब यहाँ पर डेली हमने यूज किया है। What does she read regularly, regularly मैंने यहाँ पर यूज कर लिया। तो ये हमारा प्रेजेंट सिंपल टेंस कंप्लीट होता है। अगला टेंस हम लेते हैं present continuous tense. Helping verb यहां पर इज, एम और आर ये यूज होती है। मेन Verb यहां पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आप आईएनजी यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहां पर आपके सामने लिखी हुई है तो वो भी देख लीजिए एक बार। At this time, at this moment, now, nowadays, still, today, at present, in these days, in these months, in these years, या फिर ये तीन वर्ड्स आपको ध्यान रखने हैं, लुक, सी एंड लिसन। और इनके पीछे जो एक्सक्लेमेशन मार्क हो रहा है ना, उसको ध्यान रखिएगा, क्योंकि उससे आप पहचान पाएंगे कि ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस की एडवर्ब्स में आते हैं। रिकॉग्निशन यहां पर क्या है, इस टेंस की हिंदी पहचान क्या है? रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूं, रही हूं, ये इस टेंस की हिंदी पहचान है। चलिए सेंटेंसेस लेते हैं। पहला सेंटेंस है हमारा, he is playing cricket at this time. At this time यहां पर यूज हो गया। We were learning English at this moment, at this moment यहां पर हमने यूज कर रखा है। I am working hard in these days, in these days यहां पर यूज हो गया। और एक चीज जो मैं बता रहा था आपको, देखिए इज, एम और आर, इनका यूज मैं बता देता हूं आपको। इज हम ही she it name के साथ यूज करेंगे, एम आई के साथ आएगा और आर यू वी और दे के साथ आप यूज करेंगे। यहां पर मैं आपको correct form of the verb के अकॉर्डिंग समझा रहा हूं। इसके अलावा मैंने आपको ये टेंस पढ़ाया है, जिसका वीडियो आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जो लिंक है वहां पर दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। डिटेल में अगर देखना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में दोनों जगह आपको लिंक मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, वहां से आप प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को डिटेल में पढ़ सकते हैं। यहां पर हम correct form of the verb को लेकर के चल रहे हैं। अगला हमारा टेंस होगा, ये मैंने आपको करवा दिया था, present perfect tense. Present perfect tense के अंदर हेल्पिंग Verb हम हैज और हैव का यूज करते हैं। ही she it name के साथ हैज यूज होगा, आई वी यू दे के साथ हैव यूज होगा। मेन Verb की थर्ड फॉर्म का हम यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहां पर लिखी हुई है सारी, देख लीजिए एक बार। Already, just, yet, ever, recently, up to now, up to present, up till now, up till present, so far, lately, ये सारी एडवर्ब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के अंदर यूज होती है। हिंदी पहचान, चुका है, चुकी है, चुके हैं, और चुका हूं, चुकी हूं, ये भी आता है। या फिर हिंदी वर्ड्स जो हैं हमारे, जैसे आ है, ई है, ए है, यानी कि आ की मात्रा आएगी और है, एक ई की मात्रा आएगी और है, ए की मात्रा आएगी और है, यानी कि इनकी मात्राएं जुड़ेगी और ये लास्ट में है जुड़ जाएगा आपके। ठीक है, तो इतना कुछ आपको पता होना चाहिए। मेन इंपॉर्टेंट चीज अपने पास है एडवर्ब और हेल्पिंग Verb, मेन Verb, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, चलिए सेंटेंसेस करते हैं। सेंटेंसेस आपके सामने लिखे हुए हैं। पहला सेंटेंस है I have already started learning English. तो यहां पर ऑलरेडी हमारी जो कि एक एडवर्ब है वो यूज हो रही है सेंटेंस के अंदर। दूसरा सेंटेंस है have you ever seen the Taj Mahal, तो एवर यहां पर यूज कर रखा है हमने। थर्ड एग्जाम्पल है हमारा I have not taken his permission yet, और यट यहां पर यूज हुआ है। ठीक है, तो ये सारी एडवर्ब्स इनमें यूज हो रही है सेंटेंसेस के अंदर, और इन्हीं को हमको मेन टारगेट करके चलना है correct form of the verb को सही करते समय। अगला टेंस देखिए, Present perfect continuous tense. इसके अंदर हेल्पिंग Verb कौन सी यूज होगी, तो इसके अंदर हैज बीन और have been, ये दोनों हेल्पिंग Verb use होगी। मेन Verb यहां पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी आप यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहां पर सिंस और फॉर के साथ प्रेजेंट टाइम आएगा। ठीक है, और सिंस फॉर को समझना है तो Present perfect continuous tense वाली वीडियो में जाकर के आप देख सकते हैं, वहां पर मैंने पढ़ा रखा है कि सिंस और फॉर का यूज कहां करते हैं। एक बार फिर बता देता हूं, पॉइंट ऑफ टाइम बताने के लिए सिंस का यूज करते हैं, पीरियड ऑफ टाइम बताने के लिए फॉर का यूज करते हैं। हिंदी पहचान देख लीजिए, से रहा है, से रही है, से रहे हैं, से रहा हूं, से रही हूं, ये हिंदी पहचान Present perfect continuous tense की होगी। चलिए शुरू करते हैं कुछ सेंटेंसेस देखना। एग्जाम्पल्स आपके सामने लिखे हुए हैं। पहला एग्जाम्पल है she has been playing sitar since childhood, he has been learning computer for six months, I have been watching a film for two hours. अब यहां पर देखिए ये एग्जाम्पल आपके सामने है, लेकिन इन एग्जाम्पल्स में क्या होगा, जब आपसे ये एग्जाम में पूछे जाएंगे तो इनके साथ कोई ना कोई प्रेजेंट का टाइम वहां पर आपको देगा वो, तो उसके अकॉर्डिंग आपको ये फिल करने हैं। वो चीजें आगे एग्जाम्पल्स में मैं आपको करवाने वाला हूं, आपको नो टेंशन हो करके इस वीडियो को देखना है। तो चलिए अगला टेंस हम शुरू करते हैं, पास्ट सिंपल या फिर पास्ट इंडेफिनिट। हेल्पिंग Verb यहां पर डिड का आप यूज करेंगे, मेन Verb की यहां पर सेकंड फॉर्म का आप यूज करेंगे। और यहां पर एक बॉक्स है जिसके अंदर एक चीज बता रखी है आपको, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव जो सेंटेंसेस होते हैं उनमें आप डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे, यानी कि जो सेकंड फॉर्म यूज होगी वो सिर्फ सिंपल सेंटेंसेस के साथ यूज होगी। एडवर्ब्स यहां पर लिखी हुई है आप सबके सामने, तो वो एडवर्ब भी आपको पता होनी चाहिए क्या क्या है। Yesterday, ago, that day, last plus past time, in plus past time, जैसे in 1947, in 2011, in my childhood, इस तरह की एडवर्ब्स आपको देखने को मिलेगी। रिकॉग्निशन या फिर पहचान क्या होगी हिंदी वाक्य के अंत में आपको क्या देखने को मिलेगा, आ, ई, ए, ये मात्राएं आपके सामने आएगी लास्ट में लगी हुई, और इनसे हमारा सेंटेंस बनेगा। जैसे हमने एक Verb ली ईट, तो ईट का मतलब होता है खाना, तो इसको हम क्या बनाएंगे, खाया। जैसे हमने लिया गो, तो गो का क्या हो जाएगा, गया, गई, गए। जैसे हमने लिया सी, देखा, देखी, देखे। तो इस तरीके से यहां पर मैंने आपको बता रखा है और एडवर्ब्स आपके सामने हैं। मेन Verb बता दिए मैंने, हेल्पिंग Verb आपको बता दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। पहला एग्जांपल है I went to school yesterday. अब यस्टरडे यहां पर यूज हो रहा है तो ये एक एडवर्ब है। They did not revise their lessons last days, तो यहां पर लास्ट डेज यूज हो रहा है। थर्ड एग्जांपल है he played cricket in childhood, तो यहां पर इन चाइल्डहुड ये जो हमारी एडवर्ब है ये यूज हो रही है। अगला टेंस हम लेते हैं पास्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस। इसके अंदर हेल्पिंग Verb कौन सी यूज होती है, वॉज और वर। और यहां पर मैं आपको बता दूं कि आई, ही, she, it, name, इन सबके साथ वॉज यूज होगा। You, we, दे, इन सबके साथ वर आप यूज करेंगे। मेन Verb की यहां पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आप आईएनजी यूज करेंगे। यहां कंटिन्यूअस लिखा हुआ है ना, कंटिन्यूअस कोई सा भी हो, प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, या फिर परफेक्ट कंटिन्यूअस हो, मेन Verb की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी याद रखिए। एडवर्ब्स यहां पर कौन सी यूज होगी, at that time, at that moment, in those days, in those months, in those years, ये एडवर्ब्स यहां पर यूज होगी। हिंदी पहचान रहा था, रही थी, रहे थे, ये यहां पर यूज होगी। सेंटेंसेस देख लेते हैं फटाफट से।
एग्जाम्पल यहाँ पर आपके सामने है, I was playing cricket at that time yesterday. अब देखिए एट that time के साथ मैंने यस्टरडे यूज किया है, तो ये पास्ट का टाइम यहाँ पर आप यूज करेंगे, ठीक है। या फिर at that, at that time भी लिखा होता ना, तब भी आप पास्ट, कंटिन्यूअस ही मानते हैं यहाँ पर। अगला एग्जाम्पल है हमारा, you are, you are watching TV at that moment. अब यहाँ पर एट that moment use हो रहा है। अगला टेंस देखते हैं, past perfect tense. Past perfect tense ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेंस है, आपको समझना जरूरी है क्योंकि इससे अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आता ही आता है। हेल्पिंग Verb यहाँ पर हैड का आप यूज करेंगे और मेन Verb यहाँ पर थर्ड फॉर्म का आप यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहाँ पर हमारे पास हैं बिफोर और आफ्टर और वेन, ये तीन एडवर्ब्स हमारे पास। रिकग्निशन या पहचान, चुका था, चुकी थी, चुके थे, ये पहचान, या फिर आ था, ई थी, ए थे, ये हिंदी सेंटेंस के आखिर में आपको देखने को मिलेगा। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस से, जो कि मैंने आपको, अ, जो पास्ट परफेक्ट की जो वीडियो थी ना पास्ट परफेक्ट टेंस की, उसके अंदर ये चीज मैंने बहुत ही डिटेल में समझाई है, पर यहाँ पर इतना डिटेल में समझाएँगे तो वीडियो बहुत ही बड़ी हो जाएगी, तो शॉर्ट में आपको समझा रहा हूँ। देखिए दो तरह के कॉन्सेप्ट आपके सामने पास्ट, अ, परफेक्ट टेंस से आते हैं, आफ्टर और बिफोर का हम यूज करते हैं। देखिए समझा देता हूँ फटाफट से। आफ्टर का जब आप यूज करेंगे, आफ्टर का मतलब होता है बाद में, ठीक है, तो इसके बाद में आपको पास्ट परफेक्ट टेंस रखना है, यानी कि हैड के साथ थर्ड फॉर्म का आपको यूज करना है। और आफ्टर के पहले पास्ट सिंपल आपको रखना है, यानी कि Verb की सेकंड फॉर्म या डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म का आप यूज करेंगे। बिफोर, बिफोर का मतलब क्या होता है? पहले, तो पास्ट सिंपल कहाँ पर, सॉरी पास्ट परफेक्ट टेंस कहाँ पर जाएगा? पहले, तो ये पहले हमने लिख दिया है, ठीक है, यानी कि हैड के साथ थर्ड फॉर्म आप शुरू में यूज करेंगे और बिफोर के बाद में आप पास्ट सिंपल का यूज करेंगे, यानी कि Verb की सेकंड फॉर्म या फिर डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म का आप यूज करने वाले हैं। एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ इस कॉन्सेप्ट को आपके सामने। आफ्टर का मतलब होता है बाद में, यानी कि पास्ट परफेक्ट टेंस कहाँ आएगा? बाद में। हैड के साथ थर्ड फॉर्म कब आएगी? बाद में। और आफ्टर से पहले क्या आएगा? पास्ट सिंपल, यानी कि Verb की सेकंड फॉर्म पहले आएगी, डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म पहले आएगी। यानी कि अगर नेगेटिव इंट्रोगेटिव होता है तो डिड के साथ फर्स्ट फॉर्म का आप यूज करेंगे। बिफोर का मतलब क्या होता है? पहले। पास्ट सिंपल कब आएगा? पहले। हैड के साथ थर्ड फॉर्म कब आएगी? पहले। और बाद में क्या आएगा? पास्ट सिंपल, यानी कि Verb की सेकंड फॉर्म या डिड के साथ Verb की फर्स्ट फॉर्म। और ये जो पीडीएफ है ये मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूँगा, आपको कोई नोट करने की जरूरत नहीं है, बस आप इसको एक बार अच्छे से वॉच कीजिए और फिर एक बार वॉच कर लीजिए। आपका एग्जाम में कोई भी question correct form of the verb से गलत नहीं होगा। तो ये हमने समझ लिया। चलिए अब इससे जुड़े हुए एग्जाम्पल तो देखने जरूरी है ना। तो देखिए, ट्रेन हैड डिपार्टेड और गोन, या तो आप डिपार्टेड का यूज कर लीजिए या गोन का यूज कर लीजिए। ये एक मैंने बेसिक आपको सेंटेंस दिया है। अब यहाँ पर जो हमारा मेन कॉन्सेप्ट है उससे जुड़े हुए कुछ सेंटेंस हैं। देखिए, the patient had died before the doctor came, ठीक है। I went to bed after I had finished my work. तो यहाँ पर आफ्टर और बिफोर का हमने यूज किया है इन दोनों सेंटेंस के अंदर हमारे कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग। आपको वो जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से याद होना चाहिए।
तो गाइस अगला टेंस है हमारा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब हैड बीन हम यूज करेंगे। मेन वर्ब की यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आप आईएनजी यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहाँ पर आपके सामने सिंस और फॉर है और इन दोनों के साथ आप पास्ट टाइम का यूज करेंगे। हिंदी जो पहचान होगी सेंटेंसेस की वो होगी से रहा था, से रही थी, से रहे थे। ये हिंदी पहचान होगी पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस सेंटेंस की। चलिए कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। I had been going to Kota for two days. She had been cooking food since Monday. तो इस तरह के एग्जाम्पल आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट हमारा टेंस है फ्यूचर सिंपल या फिर फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस। इसके अंदर हेल्पिंग वर्ब हम विल और शेल का यूज करेंगे और मैं आपको बता दूँ कि आप आई और वी के साथ शेल का यूज करेंगे और बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ आप विल का यूज करेंगे। मेन वर्ब यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म आपको यूज करना है। एडवर्ब्स यहाँ पर हमारे सामने लिखी हुई है, tomorrow, next plus time, the coming day, in plus future time, और जो हमारी हिंदी पहचान होगी वो होगी गा गी गे। ये हिंदी पहचान होगी फ्यूचर सिंपल या फिर फ्यूचर इंडेफिनिट की। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं इससे जुड़े हुए ही। We shall go to Jaipur tomorrow. I shall come from Delhi next week. Rules will be strict in future. तो इस तरह के एग्जाम्पल हमें देखने को मिलेंगे। यहां पर जो ये बी लिखा हुआ है ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है।
चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं future continuous tense. Future continuous tense के अंदर आप will be और शैल बी का आप यूज करेंगे और अभी मैंने आपको बताया कि विल और शैल के साथ आप क्या यूज करते हैं, आई और वी के साथ शैल का यूज करेंगे, बाकी सबके साथ आप विल का यूज करेंगे। मेन Verb यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आप आईएनजी का यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहाँ पर at this time, at this moment और इनके साथ में फ्यूचर टाइम लग करके आएगा, तब आप फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस का यूज करेंगे, यानी कि हेल्पिंग Verb और मेन Verb का यूज करेंगे। हिंदी जो पहचान होगी वो होगी रहा होगा, रही होगी, होऊँगा, होंगी, ये हिंदी पहचान होगी। कुछ एग्जाम्पल इससे जुड़े हुए भी। पहला एग्जाम्पल है I shall be going to Jaipur at this time tomorrow. अब यहाँ पर ये जो टुमारो लिखा हुआ है ये हमें फ्यूचर के बारे में बता रहा है। एट दिस टाइम तो देखिए प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस के अंदर भी ये एडवर्ब यूज होती है, लेकिन इसके बाद जो टाइम यूज होगा वो कौन सा टाइम होगा, फ्यूचर का टाइम यूज होगा, तब आप पास्ट कंटिन्यूस टेंस इसे मानेंगे। He will be playing cricket at this time, at this moment tomorrow. तो यहाँ पर भी हमने एट दिस मोमेंट के बाद में टुमारो का यूज किया है। अगला टेंस देखिए, future perfect tense. Future perfect tense के अंदर जो रूल आते हैं उनको देखते हैं। Will have और शैल हैव, यहाँ पर आप हेल्पिंग Verb का यूज करेंगे। मेन Verb यहाँ पर थर्ड फॉर्म आप यूज करेंगे क्योंकि परफेक्ट है, और एडवर्ब्स यहाँ पर बाय के, बाय के साथ टाइम या फिर बिफोर के साथ टाइम यहाँ पर आप यूज करेंगे। चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, आ होगा, ई होंगी, ए होंगे, ये इस टेंस की हिंदी पहचान होगी। और यहाँ पर बाय का जो अर्थ होगा वो होगा तक, ठीक है ना। बाय को हम यहाँ पर तक के मीनिंग में यूज करेंगे और बाय के साथ या बिफोर के साथ आप टाइम का यूज करेंगे, जैसे by tomorrow, by morning, by evening, इस तरीके से आप यूज करेंगे। चलिए फ्यूचर परफेक्ट टेंस के एग्जाम्पल देखते हैं। पहला एग्जाम्पल है हमारा he will have reached Jaipur by tomorrow. अब यहाँ पर बाय के साथ में जो टुमारो हमने यूज कर लिया, यानी कि कल तक, ये अर्थ यहाँ पर निकलेगा। अगला एग्जाम्पल है यहाँ पर we shall not have written a book by then. हम तब तक एक किताब नहीं लिख चुके होंगे, ये इसका हिंदी अर्थ निकल के आएगा। अगला टेंस है हमारा Future perfect continuous tense, आखिरी टेंस है फ्यूचर का। इसके अंदर हेल्पिंग Verb यहाँ पर will have been और शैल have been आप यूज करेंगे। मेन Verb यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आप आईएनजी यूज करेंगे। एडवर्ब्स यहाँ पर बाय the और इसके बीच में एक सेंटेंस आएगा, फिर सिंस या फॉर प्लस टाइम। ठीक है, ये जो बीच में मैंने स्पेस दे रखा है यहाँ पर सेंटेंस आएगा और फिर उसके बाद में सिंस और फॉर लग करके टाइम आएगा, या फिर, अ, since for plus future time ये आपको दिया होगा फ्यूचर परफेक्ट continuous tense के अंदर। रिकग्निशन जो पहचान होगी वो क्या होगी इस टेंस की, से रहा होगा, से रही होगी, से रहे होंगे। ये हिंदी पहचान फ्यूचर परफेक्ट continuous tense की होगी। चलिए कुछ एग्जाम्पल इससे जुड़े हुए भी देख लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है we shall have been studying twelfth class since 2025। अब ये देखिए फ्यूचर का टाइम शो कर रहा है हमारे सामने, तो इससे हमें पता चलता है कि फ्यूचर के बारे में बता रहा है। अगला जो हमारा सेंटेंस है I shall have been working as a principal since 2025। अगला एग्जाम्पल है हमारा by the beginning of the new year you will have been working for 5 hours. अब यहाँ पर बाय के साथ, बाय के साथ में हमने पहले स्टार्टिंग जो सेंटेंस की की है उसमें हमने एक सेंटेंस रखा है, यानी कि एक फ्रेज रखा है छोटा सा। उसके बाद में हमने हमारा सेंटेंस शुरू किया है और सिंस फॉर के साथ में एंडिंग की है सेंटेंस की टाइम के साथ में। तो ये वाला जो कॉन्सेप्ट है आपको सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर परफेक्ट continuous tense के अंदर ही देखने को मिलेगा। अगला एग्जाम्पल है by the end of this month we shall have been living for 5 years. तो ये वाला एग्जाम्पल हमारा होता है उसी जो हमारी एडवर्ब है उसके अकॉर्डिंग ही। यहाँ तक हमने सारे जो टेंसेस हैं उनको बाय एडवर्ब देख लिया है। तो अब बारी है हमारी खूब सारी एक्सरसाइज करने की, तो चलिए एक्सरसाइज शुरू करते हैं। क्वेश्चंस आपके सामने आएँगे, चार ऑप्शन आपके सामने आएँगे। आपको क्या करना है, उन क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके डालना है। यहाँ पर एक एक करके क्वेश्चन आपके सामने आने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस टॉपिक को। Let's start. पहला क्वेश्चन आप सबके सामने है, he to school daily. He to school daily. चार ऑप्शन आपके सामने हैं, goes, go, went, will go. फटाफट से आंसर दीजिए, क्या आंसर आएगा यहाँ पर। डेली यहाँ पर हमारे सामने एडवर्ब लिखी हुई है, चलिए फटाफट बता दीजिए। गोज आएगा, गो आएगा, वेंट आएगा, will go आएगा। जल्दी कीजिए, जल्दी कीजिए, बताइए फटाफट से क्या आंसर आएगा इसका। यहाँ पर डेली यहाँ पर एडवर्ब लिखी हुई है।
चार ऑप्शन आपके सामने है। गो आएगा क्या? गो नहीं आएगा इसके साथ में, क्योंकि यहाँ पर ही सब्जेक्ट लिखा हुआ है डेली, प्रेजेंट सिंपल टेंस है यहाँ पर। विल गो आएगा क्या? नहीं नहीं, विल गो तो आएगा ही नहीं यहाँ पर। वेंट ये तो पास्ट में आता है, नहीं आएगा। बचा एक ऑप्शन हमारे सामने जो कि है गोज, तो इसका आंसर क्या होगा? गोज। इसका आंसर क्या हो जाएगा? गोज। इसका आंसर हो जाएगा goes. Goes is the right answer. Next question हमारा शुरू होता है, second question, I space English at this time. हमारे पास चार ऑप्शन है, फटाफट आंसर कीजिए। Is learning, am learning, are learning, was learning. फटाफट बता दीजिए क्या आंसर होगा इसका। Is learning, am learning, are learning, was learning. फटाफट बता दीजिए। एट दिस टाइम, यहाँ पर एडवर्ब हमें देखने को मिल रही है एट दिस टाइम, तो इससे हम अंदाजा लगाते हैं कि इस टेंस का आंसर क्या होगा। इज तो आएगा नहीं आई के साथ में, आर आएगा नहीं, तो ये दोनों तो ऐसे ही गलत हो जाते हैं हमारे। वॉज लर्निंग और एम लर्निंग, इन दोनों में से हमें बताना है। तो एट दिस टाइम यहाँ पर हमारे सामने एडवर्ब आ रही है, तो इसके साथ हम जाएंगे किसके साथ में? एम लर्निंग के साथ में, यानी कि बी ऑप्शन हमारा सही होगा यहाँ पर, एम लर्निंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए we, we a book at this time yesterday, we a book at this time yesterday. चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट आंसर बताइए। Is reading, are reading, was reading, were reading, क्या होगा इसका आंसर? फटाफट बता दीजिए। At that time yesterday, adverb देख लीजिए, एट दैट टाइम और यस्टरडे, पास्ट से रिलेटेड एडवर्ब आ रही है यहाँ पर, पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस की एडवर्ब आ रही है यहाँ पर, तो हम यहाँ पर इन दोनों ऑप्शन को तो पहले ही गलत कर देंगे क्योंकि ये प्रेजेंट से है। वॉज रीडिंग या वर रीडिंग क्या होगा बताइए फटाफट से। तो यहाँ पर वॉज रीडिंग तो नहीं होगा, वर रीडिंग होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे जो सब्जेक्ट है वो वी है, तो वी के साथ हम क्या लगाएंगे? वर रीडिंग लगाएंगे, तो हमारा ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से। I a book at this time tomorrow. चलिए बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने है, are reading, were reading, will be reading, shall be reading, क्या आएगा बताइए फटाफट से। Are reading, were reading, will be reading, shall be reading, चार ऑप्शन आपके सामने है, फटाफट बता दीजिए। तो इसका आंसर होगा, मैं आपको आंसर बताता हूं, एट दिस टाइम टुमारो। यहाँ पर एट दिस टाइम आ रहा है, उसके साथ टुमारो आ रहा है, तो ये तो चीजें नहीं होगी दोनों, ये तो गलत हो गई। अब हमारे पास में दो ऑप्शन बचते हैं, विल बी रीडिंग नहीं आएगा क्योंकि आई और वी के साथ तो क्या आता है, शेल आता है, तो आखिरी जो ऑप्शन हमारा बचा है विल बी रीडिंग, ये हमारा ऑप्शन सही हो जाता है। अगर आप शुरू में देख करके आए हैं, जो इसके टेंसेस सारे मैंने correct form of the verb के बताए हैं, उनको देख करके आए हैं, तो आप यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे, आप सीधा आंसर कर देंगे। अगला क्वेश्चन हमारा पांचवा क्वेश्चन है, you This book up to now, you this book up to now. चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फटाफट आंसर दीजिए यहाँ पर। Has read, have read, will read, is reading, क्या आएगा? चलिए बता दीजिए यहाँ पर फटाफट से। तो यहाँ पर हमारे पास एडवर्ब क्या दे रखी है? Up to now. Up to now यहाँ पर एडवर्ब दे रखी है, तो इसके अकॉर्डिंग हम किसके साथ जाएँगे? देखिए ये तो नहीं आएगा और ये भी नहीं आएगा क्योंकि ये तो प्रेजेंट है और ये फ्यूचर है। अब बचे हैं यहाँ पर परफेक्ट के, यानी कि Present Perfect की दो जो हमारी हेल्पिंग Verb है और मेन Verb बची हुई है, तो इनके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर लगाना होगा। तो ये यू के साथ हैज तो यहाँ आता नहीं है, have read, have read यहाँ पर हमारा आंसर सही हो जाएगा पांचवें में। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सिक्स नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। The train before I arrived at station. चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फटाफट आंसर दीजिए कौन सा आंसर सही होगा। Has departed, had departed, will have departed, was departed, क्या आएगा बता दीजिए फटाफट से। बिफोर के पहले क्या आता है? बिफोर के पहले हैड डिपार्टेड, ये देखिए ये वाला बी जो हमारा ऑप्शन है वो सही है यहाँ पर, बाकी सारे ऑप्शन गलत हैं। अगर आप शुरू से पढ़ते हुए आए हैं इस टॉपिक को तो आपको ये टॉपिक अच्छे से आना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन है, the guest had gone before I the home. चलिए आंसर दीजिए, reach, reached, will reached, was reached, क्या आएगा बताइए फटाफट से। अगर ये टॉपिक आपने मुझसे पढ़ा है तो आपको पता होगा कि यहाँ पर क्या आएगा। यहाँ पर आएगा रिच्ड। कैसे आएगा बताइए फटाफट से, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा क्या क्यों आएगा ये यहाँ पर रिच्ड, क्योंकि मैंने आपको बता रखा है पहले से ही इस चीज के बारे में कि बिफोर के पहले हम हेड के साथ थर्ड फॉर्म यूज करेंगे और बिफोर के बाद में सेकंड फॉर्म का आप यूज करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The teacher very strict in future, बताइए यहाँ पर क्या आएगा। Will be, shall be, is, was, क्या आना जरूरी है यहाँ पर? इन फ्यूचर, यहाँ पर हमें एडवर्ब मिल रही है इन फ्यूचर। चलिए क्या एडवर्ब के बिना भी हम सेंटेंस कर सकते हैं? तो हाँ हम कर सकते हैं। Correct form of the verb के कुछ रूल्स हैं उनके भी, वो आपको पता होना चाहिए। बहुत से सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जिनमें एडवर्ब नहीं आती है, तो इस चीज को पहले आप कीजिए और फिर उस चीज को भी हम देखेंगे। The teacher very strict in future, क्या आएगा? Will be, shall be, is, was. तो यहाँ पर हमारा आएगा will be teacher, the teacher will be very strict in future. तो ये फ्यूचर हमारे फ्यूचर सिंपल टेंस का एग्जाम्पल था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है नाइन्थ नंबर का, we at this time tomorrow, we at this time tomorrow. Travel यहाँ पर हमें Verb दे रखी है, उसके अकॉर्डिंग हमें लगाना है। देखिए चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए हैं, will travel, travels, shall be travelling, is travelling. बताइए क्या आएगा इसका आंसर, फटाफट बता दीजिए। यहाँ पर एट दिस time tomorrow, ये हमें एडवर्ब यहाँ पर मिल चुकी है, तो इसके अकॉर्डिंग हम किसके साथ में जाएँगे, ये यहाँ पर आएगा नहीं, ये भी यहाँ पर आएगा नहीं। Will travel, ये तो हमारा फ्यूचर सिंपल का है तो ये यहाँ पर आएगा नहीं क्योंकि यहाँ पर कंटिन्यूअस की एडवर्ब दे रखी है, तो उसके अकॉर्डिंग हम लास्ट ऑप्शन पे जाएँगे, शैल बी ट्रेवलिंग, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा नाइन्थ नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं यहाँ पर टेंथ नंबर का, she there by this evening, she there by this evening, और रिच यहाँ पर हमें Verb दे रखी है। चलिए बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने, फटाफट आंसर कीजिए, क्या आंसर होगा इसका। Will reached, will have reached, has reached, have reached. फटाफट आंसर कीजिए, इसका क्या आंसर होगा यहाँ पर। She there by this evening, by this evening, तो बाय कब आता है बताइए फटाफट से। फ्यूचर कौन से टेंस में, फ्यूचर परफेक्ट टेंस के अंदर आता है। फ्यूचर परफेक्ट टेंस मैंने आपको थोड़ा सा बता दिया है। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़िए, क्या होगा इसका आंसर फिर। तो फ्यूचर पर फ्यूचर परफेक्ट टेंस के अंदर हम will have या शैल हैव के साथ थर्ड फॉर्म का यूज करते हैं, ये भी मैंने आपको बता दिया है। तो ये चार ऑप्शन, तो जो चार ऑप्शन है उनमें से ये तीन ऑप्शन हमारे गलत हो जाते हैं और बचता है क्या, ये वाला option, will have reached, she will have reached there by this evening, ये हमारा जो बी नंबर का ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं इलेवेंथ नंबर का। बहुत सारे क्वेश्चन करने हमें, इसलिए हम स्पीड थोड़ी बढ़ा करके रखते हैं। By the beginning of the new year, ये लीजिए हमारा एक क्वेश्चन यहाँ आ गया है, by the beginning of the new year I four five hours, और यहाँ पर हमें Verb दिए वर्क। चलिए ऑप्शन बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, has been working, have been working, had been working, will have been working. क्या आएगा यहाँ पर बताइए फटाफट से। यहाँ पर मैं शेल कर देता हूँ, ये थोड़ा सा गलत हो रहा है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर शेल कर देता हूँ आपके लिए। चलिए फटाफट से बताइए यहाँ पर क्या आना चाहिए, क्योंकि हमारा सब्जेक्ट I है तो उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट बताइए फटाफट फटाफट, चलिए चलिए बताइए। तो यहाँ पर हमारा देखिए, यहाँ पर लास्ट जो मैंने आपको टेंस पढ़ाया था परफेक्ट का, यानी कि फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का, तो वहां पर ये जो स्ट्रक्चर है मैंने आपको एडवर्ब्स में लिखवाया था, तो आपको पता होगा। तो ये वाला हमारा नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो बचा ये वाला शैल हैव बीन वर्किंग, ये हमारा आंसर होगा इसका इलेवेंथ नंबर का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं फटाफट से, क्या होगा यहाँ पर, ऑनेस्टी द बेस्ट पॉलिसी, क्या होगा, बी यहाँ पर दे रखा है हमें Verb के लिए। चलिए यहाँ पर कोई एडवर्ब आपको देखने को नहीं मिल रही है, अब बताइए यहाँ पर आएगा क्या फटाफट से, इज वॉज हैज हैव, बता दीजिए फटाफट से क्या आना चाहिए यहाँ पर। इज आएगा, वॉज आएगा, हैज आएगा, हैव आएगा। तो यहाँ पर हमारे पास में हमने प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर एक पॉइंट पढ़ा था इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के अंदर प्रोवर्ब्स वाला, तो ये एक प्रोवर्ब के अंदर आता है तो यहाँ पर इज आएगा। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि जो प्रोवर्ब्स होती है वो भी प्रेजेंट सिंपल टेंस के अंदर आती है, जिनमें एडवर्ब नहीं दी होती है, आपको प्रेजेंट सिंपल टेंस मान करके वहां पर हेल्पिंग Verb भरनी होगी। तो चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम। अब अगला क्वेश्चन है the sun in the west. चलिए बताइए यहां पर क्या आना चाहिए, the sun set, sets, setting, is setting. चलिए बताइए क्या आएगा, यहां पर भी कोई एडवर्ब आपको नहीं दी हुई है, तो सेट, सेट्स, तो मैं बता देता हूं यहां पर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही होगा, सेट्स। और ये जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, बहुत सारे एग्जाम्स में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा water, hydrogen and oxygen contain. चलिए चार ऑप्शन आपके सामने, कंटेन, कंटेंस, कंटेंड, कंटेनिंग। चलिए बताइए चार ऑप्शन में से क्या सही होगा यहाँ पर। यहाँ पर भी कोई भी आपको एडवर्ब नहीं दी गई है, तो चलिए इसको बताइए फटाफट से। ये भी हमारा प्रेजेंट सिंपल टेंस का एग्जाम्पल है और यहाँ पर वाटर के साथ हम एस एस का यूज करेंगे, तो हमारा बी ऑप्शन ये बिल्कुल सही है, बाकी तीनों ऑप्शन हमारे गलत हैं, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम, listen someone to open the gate. चलिए बताइए listen someone to open the gate क्या आएगा, is trying, am trying, are trying, were trying. बताइए someone to open the gate क्या आएगा यहां पर, तो यहां पर हमारे सामने आएगा is trying. ये वाला ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि लिसन ये आपने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस पढ़ा होगा, तो वहां पर मैंने एडवर्ब में आपको एक Verb लिखवाई थी, यानी कि ये जो Verb होती है इनके पीछे एक्सक्लेमेशन मार्क होता है और ये सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस के अंदर आती है। तो यहाँ पर समवन के साथ इज आएगा, आर तो आएगा नहीं और एम आएगा नहीं और डी ऑप्शन हमारा वैसे ही गलत हो गया, वर भी नहीं आएगा, तो फर्स्ट ए ऑप्शन हमारा यहाँ पर सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं, we cricket match at this time. बताइए फटाफट इसका क्या आंसर होगा, are watching, was watching, were watching, had watching. क्या होना चाहिए, हैड वॉच्ड ये होगा कि आर वॉचिंग होगा, वॉज वॉचिंग होगा, वर वॉचिंग होगा। बताइए फटाफट से क्या आंसर होगा इसका। एट दिस टाइम ये यहां पर हमें एडवर्ब देखने को मिल रही है, तो इसके साथ हम क्या लगाएंगे, एट दिस टाइम प्रेजेंट की जो यहां पर हमें क्या मिल रही है, एडवर्ब यहां पर देखने को मिल रही है, तो इसके अकॉर्डिंग यहां पर वी आर वॉचिंग प्रेजेंट है ना, we are watching a cricket match at this time. बाकी सारे जो हमारे ऑप्शंस हैं वो गलत हो गए हैं क्योंकि ये दोनों तो पास्ट के हो गए और ये परफेक्ट का हो गया। Are watching a cricket match at this time, ये हमारा ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, आई ऑलरेडी इंग्लिश लर्न। अब यहां पर चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फटाफट बता दीजिए क्या आएगा। Learn, have learn, had learn, will have learn. चलिए बताइए क्या होगा इसका आंसर सत्रहवें नंबर के क्वेश्चन का हमारा, बताइए फटाफट से। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर निकल के आ रहा है बी नंबर का। बी नंबर का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। कैसे होगा? क्योंकि यहाँ पर हमने एक एडवर्ब देखी है। कौन सी एडवर्ब देखी है? ऑलरेडी। और ऑलरेडी किसमें आता है? प्रेजेंट Present perfect tense के अंदर ये एडवर्ब हमें देखने को मिलती है। तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर हैव लर्न करेंगे। आई के साथ हैव आएगा, बाकी सारे ऑप्शन गलत हो जाएंगे। ये वाला गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा I a movie for last two months. देखिए ये हमारा क्वेश्चन नंबर 18 है। बताइए, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। Have making, had been making, have been making, will making. क्या आएगा इसका आंसर बता दीजिए फटाफट से। देखिए यहाँ पर फोर के साथ टाइम आ रहा है तो ये दोनों ऑप्शन तो आप पहले ही गलत कर दीजिए। अब इन दोनों में से बताइए कि क्या आना चाहिए यहाँ पर, बताइए फटाफट। इसके साथ यहाँ पर लास्ट दे रखा है, एक और हिंट मैं दे देता हूं आपको। Last two months, last two months कब आता है? प्रेजेंट में आता है क्या? नहीं, तो ये ऑप्शन भी गलत, यानी कि बी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाता है। यानी कि सिंस फोर के साथ में पास्ट प्लस टाइम आएगा तो पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर, all that, all that glitter not gold, क्या आंसर होगा? इज, वॉज, विल, वर, बताइए फटाफट से क्या आंसर होगा। All that glitter not gold, तो ये तो एक प्रोवर्ब के टाइप में आ गया हमारा, तो इज नॉट गोल्ड ये इसका आंसर हो जाएगा। ये जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको ऐसे कैसे याद कर लेना है, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन अगर आपके पेपर में मिल गए ना, क्योंकि ये बहुत सारे जो एक पेपर हैं उनमें से उठाए हुए क्वेश्चन है यहाँ पर दिए हुए हैं, तो, तो इनको अच्छे से एक बार देख लीजिएगा, नजर डाल लीजिएगा इन क्वेश्चन पर एक बार अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा वाटर अबो 100 डिग्री सेल्सियस। चलिए बताइए, is boil, boils, boiled, was boiling, क्या आएगा इसका आंसर बता दीजिए फटाफट से। Is boil, boils, boiled, was boiling, बताइए फटाफट से। तो इसका आंसर होगा बॉयल्स। बहुत से स्टूडेंटों को इसका आंसर पता होगा, लेकिन ये क्वेश्चन यहां पर लेना जरूरी था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं फटाफट से, राम द कार इन 2011। चलिए बताइए फटाफट से क्या आंसर होगा इसका। इनके साथ में पास्ट टाइम यहां पर आ रहा है, चलिए देख लीजिए इसको अच्छे से और बताइए आंसर क्या होगा। Is buying, was buying, bought, were buying, बताइए फटाफट से। तो पास्ट आ रहा है तो ये दोनों तो काट दीजिए यहां से, देखिए ये वाला तो कट गया और राम के साथ वॉज बाइंग ये आ सकता है क्या? आ सकता है। वर बाइंग ये नहीं आएगा। चलिए ये भी हटाते हैं। अब बॉट और वॉज बाइंग बताइए क्या आएगा यहाँ पर? इनके साथ पास्ट टाइम आ रहा है यहाँ पर, बताइए फटाफट से। तो सी ऑप्शन हमारा सही हो रहा है बहुत ही धुआंधार तरीके से यहाँ पर, क्योंकि वॉज बाइंग ये नहीं आएगा क्योंकि ये एडवर्ब उस टेंस के अंदर नहीं आती है, इनके साथ past time, past continuous tense के अंदर नहीं आता है। तो ये वाला तो गलत हो गया, थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही होता है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फटाफट से, सी सितार सिंस चाइल्डहुड, बताइए playing, played, has played, had been playing. चलिए बताइए फटाफट से क्या ऑप्शन होगा। सिंस के साथ यहाँ पर टाइम शो हो रहा है, काटिए फटाफट से क्वेश्चन आंसर्स को। यहाँ पर देखिए ये दोनों तो कट गए यहाँ पर, कैसे कटे? क्योंकि प्लेइंग डायरेक्ट नहीं आएगा, प्लेड यहाँ पर नहीं आएगा सिंस फोर के साथ में। देखिए अगला हमारे पास दो ऑप्शन है यहाँ पर, हैज प्लेड, तो ये आ गया हमारा प्रेजेंट का, और हमारा डी ऑप्शन जो बच गया वही इसका आंसर है। यानी कि सिंस के साथ में यहाँ पर जो टाइम शो हो रहा है वो कौन सा टाइम शो हो रहा है, यहाँ पर पास्ट टाइम शो हो रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर हैड बीन प्लेइंग हम यहाँ पर कर देंगे। बाकी तीनों ऑप्शन जो थे वो इसमें नहीं आ सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट से, आई जस्ट लर्निंग इंग्लिश, ठीक है। चलिए चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फटाफट देखिए। Have started, has started, were started, started, क्या आना चाहिए जल्दी बताइए। यहाँ पर जस्ट हमारे सामने एडवर्ब देखने को मिल रही है यहाँ पर आप सबको, तो जस्ट के अकॉर्डिंग बताइए क्या आएगा। Have started, has started, were started, started, क्या आएगा यहाँ पर? चलिए बताइए फटाफट से। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, हैज तो यहाँ पर इसके साथ लगेगा नहीं क्योंकि आई हमारा सब्जेक्ट आ रहा है, वर यहाँ पर लगेगा नहीं क्योंकि वॉज लगता है आई के साथ में, तो, तो ये दोनों कट गए हैं। चलिए दो ऑप्शन आपके सामने आ रहे हैं, तो मैं बता देता हूँ यहाँ पर आपके सामने जो ए नंबर का जो हमारा ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा, क्योंकि जस्ट जो हमारी एडवर्ब है वो आती है Present perfect tense के अंदर, पास्ट में नहीं आती। ये पास्ट की जो मेन Verb दे रखी है तो ये नहीं आएगी, ठीक है। ए ऑप्शन हमारा धुआंधार तरीके से बिल्कुल सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हैं फटाफट से, I English at this time. चलिए बताइए यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने आ रहा है, is learning, are learning, was learning, am learning. बताइए। तो देखिए इज आएगा नहीं, पहले तो काट दीजिए, आर आएगा नहीं इसके साथ में, तो दो ऑप्शन आपके सामने बच जाते हैं, वॉज लर्निंग, एम लर्निंग। बताइए फटाफट से। तो एट दिस टाइम यहाँ पर आ रहा है, एट दैट टाइम नहीं आ रहा ना, तो फर्स्ट ये चीज हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया, ये वाला बिल्कुल गलत हो गया। इसी के साथ अगला क्वेश्चन फटाफट देख लीजिए, ही।
his studies by 2030। चलिए बताइए फटाफट से, आखिरी हमारा जो आज का एग्जाम्पल है वो देख रहे हैं। इसी के साथ में हम यहाँ पर will be completing, will have completed, will completed, have completed. बताइए क्या आना चाहिए यहाँ पर, फटाफट बता दीजिए। यहाँ पर चार ऑप्शन आपके सामने हैं, will be completed, will have completed, will completed, have completed. बताइए फटाफट, यहाँ पर बाय के साथ टाइम शो हो रहा है। चलिए बताइए, देखिए ये वाला तो नहीं आएगा क्योंकि हैव के साथ थर्ड फॉर्म ये प्रेजेंट के Present perfect tense के अंदर आती है, तो वहां पर बाय कोई एडवर्ब नहीं आती है, ठीक है। और फ्यूचर सिंपल में भी कोई एडवर्ब बाय से रिलेटेड नहीं आती है। आपके सामने दो ऑप्शन है और इनको भी स्प्लिट कीजिए फटाफट से यहाँ पर। तो ए वाला जो ऑप्शन है उसको देखिए, will be completing, देखिए पूरा ढंग से लिखा हुआ है और बिल्कुल सही भी है, लेकिन ये कौन से टेंस का है यहाँ पर, फ्यूचर कंटिन्यूअस का, तो इसको तो हम काटेंगे और बचा हुआ जो ये वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है यहाँ पर हमारा, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसी के साथ हमने सारे जो एग्जाम्पल है वो कर लिए हैं। अगर आपका कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, मैं आपका कमेंट बॉक्स में इंतजार करूंगा, वहां पर आपको आंसर दे दूंगा। आज के वीडियो लेक्चर के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइए और अगर अ, अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो कैसी लगी है कमेंट बॉक्स में बताना है आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, bye bye, see you soon.